कहते हैं कि सियासत में संकेत बहुत बड़ी बात होते हैं और संकेत बताते हैं कि आगे की रणनीति और राजनीति क्या होगी। लगातार आपने देखा होगा कि किस तरह से आठ महीना पहले जब नीतीश कुमार महागठबंधन में आए, सरकार बनाई, तो उसके बाद से कई तरह की चर्चाएँ शुरू हो गई और भारतीय जनता पार्टी भी एक्शन में आ गई। इस बीच दोनों के बीच में तलखियाँ भी बढ़ी, लेकिन ये तलखी बहुत लंबे समय तक नहीं रह गई। हमने आपको खबरों में बताया था कि किस तरह से जब नीतीश कुमार एनडीए से महागठबंधन की तरफ गए, उसके बाद एग्रेसिव थे, लेकिन अचानक दो तीन महीना बीतने के बाद नीतीश कुमार सॉफ्ट हो गए और भारतीय जनता पार्टी और नीतीश कुमार के बीच जो शुरुआती दौर में चल रहा था उसमें थोड़ी कमी आ गई। एक दूसरे पर हमले कम होने लगे और इन हमलों के कम होने का कारण बताया जाने लगा कि नीतीश कुमार महागठबंधन में आकर संतुष्ट नहीं है। ऐसा 2015 में भी हुआ था। 2015 में महागठबंधन के साथ सरकार बनाने और महागठबंधन से ज़्यादा राष्ट्रीय जनता दल यानी लालू परिवार के साथ संबंध जोड़ने के बाद नीतीश कुमार असहज महसूस करने लगे। हालांकि इस बार भी जब एक साथ आए तो शुरुआती दौर में उन्होंने तेजस्वी यादव को लेकर के बहुत सारी बातें कह दी, जिसका विद्रोह भी हुआ और उनकी पार्टी के भीतर भी बगावत शुरू हो गए। उपेंद्र कुशवाहा उसी बगावत का नतीजा है कि बाहर निकल करके आए। भारतीय जनता पार्टी भी लगातार नीतीश कुमार पर नज़र जमाए हुई थी। इसी बीच में आपको बता दें कि कई ऐसी बातें हुई जो संकेत दे रही थी कि नीतीश कुमार इतने आसान नहीं हैं और राजनीतिक रूप से वो बातों को समझते हैं, आने वाली रणनीति का भी उन्हें अच्छा खासा ज्ञान है। यही कारण है कि 2017 में उन्होंने पाला बदल लिया था। 2014 की हार और 2015 की जीत को वो अच्छी तरह से कैलकुलेट कर लिए थे और उन्हें पता था कि 2019 में अगर वो भारतीय जनता पार्टी के विरुद्ध रहते हैं तो उन्हें फिर से वही बात देखनी पड़ेगी, वही स्थिति होगी जो 2014 में हुई। 2017 में पाला बदलने के बाद 2019 में नीतीश कुमार ने भारतीय जनता पार्टी को सत्ता में ला करके अपना पूरा पूरा वसूली कर लिया। लोकसभा के चुनाव में सत्रह सत्रह छः के फॉर्मूले पर उन्हें 16 सीटें जीतने का मौका मिला और ये नीतीश कुमार की बड़ी उपलब्धि थी। राजनीति में सत्ता और जीत ये दो बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। एक बार फिर से ये चर्चाएं आम हो गई हैं कि आने वाले 2024 के चुनाव के लिए Bharatiya Janata party by hook and crook, साम दाम दंड भेद किसी भी तरह से 2024 के चुनाव में जीतना चाहती है और एक बार फिर से नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनाना चाहती है। कांग्रेस के साथ जो हुआ, राहुल गांधी के साथ जो हुआ, वो सारी चीज़ें पब्लिक डोमेन में है। इन सारी बातों को लेकर के जो चीज़ें सामने आ रही हैं उसमें स्पष्ट नज़र आ रहा है कि एक तरफ जहां जांच एजेंसियां अपनी दबिश बना रही हैं तो वहीं नीतीश कुमार भी काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं। उनकी पार्टी की तरफ से भारतीय जनता पार्टी पर हमला नहीं हो रहा है। इसी बीच आपको हम बता देते हैं कि कई ऐसी घटनाएं घटी हैं, कई ऐसी बातें सामने आई हैं जिसको लेकर के नीतीश कुमार के एक्शन से पता चला है। नीतीश कुमार के पास इतना भी समय नहीं है कि वो अपने पार्टी के MLC के यहाँ कार्यक्रम में जाने से इनकार कर दें। पटना में रहते हुए अगर वो नहीं जाते हैं तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं, और वो भी इस बहाने नहीं जाते हैं कि उनका संबंध उपेंद्र कुशवाहा से है। खैर, इन सब बातों को लेकर के जब रामेश्वर महतो के यहाँ नीतीश कुमार नहीं गए तो कई तरह की चर्चाएं शुरू हो गई थी। लेकिन वही नीतीश कुमार अगर भारतीय जनता पार्टी के MLC और ख़ास करके अमित शाह के बहुत करीबी नेता के पास अगर जाते हैं, उनके यहाँ छठ का प्रसाद खाने जाते हैं, तो एक तरफ ये तो कहा जा सकता है कि आस्था का पर्व है छठ और छठ में जाना एक अच्छी परंपरा है और कहा जाता है कि आस्था के नाम पर दोस्त दुश्मन कोई नहीं होता है। लेकिन छठ तो बहुत लोगों के यहाँ हो रहा है। नीतीश कुमार संजय मयूख के यहाँ गए और संजय मयूख को आप जानते हैं कि वो अमित शाह के बहुत करीबी हैं। इसके एक तरफ जहाँ कहा जा रहा है कि धार्मिक मतलब है, आस्था का मतलब है, छठ में निमंत्रण देने पर इनकार नहीं कर पाए, तो दूसरी तरफ ये भी चर्चाएं तेज हो गई हैं। जब तस्वीरें वायरल आई हुई हैं तो नीतीश कुमार को लेकर के कहा जाता है कि नीतीश कुमार कोई भी एक्शन और एक्ट यूं ही नहीं करते हैं, उसके पीछे एक बड़ी राजनीतिक बात होती है और चर्चा होनी शुरू हो जाती है। नीतीश कुमार एक बार फिर से क्या भारतीय जनता पार्टी के करीब आना चाह रहे हैं? क्या ये संदेश है अपने साथियों को उन, उनका, उनके तरफ से? क्योंकि इधर राहुल गांधी के ऊपर जो सज़ा हुई और उन्हें उनकी सदस्यता समाप्त हुई, उसके बाद से ये भी कहा जाने लगा था कि अब पूरा मैदान खाली है, नीतीश कुमार प्रधानमंत्री के उम्मीदवार बन सकते हैं। तो वहीं नीतीश कुमार का भारतीय जनता पार्टी के और वो भी अमित शाह के सबसे करीबी नेता के यहाँ जाना, प्रसाद खाना, बहुत सारी बातों को जन्म देता है। आपको बता दें कि हम पहले से आपको कहते आ रहे हैं कि एक साधे सब सधे, सब साधे सब जाए। क्या भारतीय जनता पार्टी इसी एंगल पर काम कर रही है? क्योंकि हाल फिलहाल में उपेंद्र कुशवाहा को अपने खेमे में बताने वाली भारतीय जनता पार्टी ने उपेंद्र कुशवाहा से भी ज़्यादा महत्व सम्राट चौधरी को दिया और अपनी पार्टी का राष्ट्रीय माफ़ कीजिएगा, प्रदेश अध्यक्ष बनाया। और ऐसी स्थिति में उपेंद्र कुशवाहा का निश्चित रूप से थोड़ा सा कद जरूर कम हुआ है। तो वहीं चिराग पासवान से अब तक कोई मेल नहीं हो, हो सका है, ऑफिशियल कोई भी अनाउंसमेंट नहीं हो पाया है। हालांकि अमित शाह के सामने इस बात को लेकर के सुशील मोदी ने घोषणा जरूर की थी, कहा जरूर था कि वो दोनों मेरे साथ हैं, लेकिन जो वर्तमान स्थिति है उसमें ये कहा जा सकता है कि अभी दोनों ही अनऑफिशियल रूप से भारतीय जनता पार्टी के साथ हैं। तो क्या ऐसी स्थिति में इन सबको छोड़ करके भारतीय जनता पार्टी ने एक बार फिर से नीतीश कुमार के सामने ऑफर भेजा है? क्या होगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन नीतीश कुमार का संजय मयूख के यहाँ जाना इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि तलखियाँ सदन में हैं, बाकी एक दूसरे के प्रति स्नेह, प्रेम और आना जाना, दोस्ती यूं ही बरकरार है। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।